नमस्कार दोस्तों, आपका अपना ही चैनल city to village में आप सभी का स्वागत है। इस video में आप देखेंगे RPM जो होते हैं कार के, वो किस प्रकार से यूज होता है और कैसे चलाने के बाद जो होता है कि उसमें जो सुई होता है वो किस प्रकार से उठता है, वो सारी जानकारियाँ आपको इस video में मिलेगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके और video को like करें।
दोस्तों RPM को समझने के लिए कार के जो डैशबोर्ड होता है जिसमें मीटर लगा होता है, वहां पर मैं आपको लेकर के आया हूं ताकि आपको आसान भाषा में और एक ही बार में सटीक नॉलेज दे करके समझाने की कोशिश मैं करूंगा। तो ये जो देख रहे हैं कि RPM लिखा हुआ है और गुने 1000 RPM लिखा हुआ है, तो ये किस प्रकार से यूज होता है और कैसे कैसे इसको आगे देखेंगे video में कि करना पड़ता है। और ये जो होता है कि सुई होता है RPM का, ये पूरे जो देख रहे हैं वो RPM meter है। और ये जो देख रहे हैं दोस्तों ये स्पीड का मीटर है जो एक्सेलेटर देने के बाद चलती है, और ये भी जो है RPM वो एक्सेलेटर देने के बाद चलेगी। तो जैसे कि गाड़ी बंद अगर आपको होता है, न्यूट्रल में होता है, गाड़ी को स्टार्ट करके और एक्सेलेटर आप देते हैं तो RPM meter कुछ इस प्रकार से उठने लगता है, जो कि आप देख रहे हैं इस प्रकार से उठता है, चाहे वो गियर में हो या न्यूट्रल हो। गियर में जो होता है तो वो धीरे धीरे उठता है हिसाब से, जैसे कि जिस गियर में आप गाड़ी होता है उस हिसाब से जो होता है कि स्पीड मीटर में स्पीड भी उठेगा यहाँ पर, और यहाँ पर जो होगा कि ये जो होता है कि RPM meter जो होता है वो भी उठेगा। वहीं दोस्तों अगर बात करते हैं स्पीड मीटर का, तो गाड़ी आपका स्टार्ट है और न्यूट्रल है, एक्सेलेटर अगर आप दे रहे हैं तो ये RPM meter जो होगा वो उठेगा, और जो स्पीड का मीटर होता है वो नहीं उठता है, नहीं ऊपर की तरफ चलेगी, क्योंकि गाड़ी आपकी रुकी हुई है तो मीटर वो नीचे रहता है। जैसे ही गियर में डाल करके और बढ़ाने लगेंगे तो स्पीड मीटर भी उठने लगता है, स्पीड के हिसाब से वो डिपेंड करता है। और ये जो देख रहे हैं दोस्तों कि RPM meter में रेड लाइन खींचा हुआ है, ये डेंजर जोन होता है जैसे कि RPM meter का। तो ये वाला जो होता है लाइन, ये जो होता है छः तक जो होता है वो, वो जनरल होता है, और उसके बाद जो होता है कि थोड़ा डेंजर जोन में चला जाता है। ये जब होता है कि एक्सेलेटर पर ज़्यादा देर तक अगर आप पैर रखते हैं और उस वहाँ तक जाने में समय भी लगता है, जैसे कि 10 से 20 सेकेंड तक वहाँ तक जाने में लग जाता है मीटर को, अगर फास्ट गाड़ी चला रहे हैं, क्योंकि फुल स्पीड जब पकड़ लेता है किसी भी गियर का तब वहाँ जा कर के जो होता है कि ये जाने लगता है। इसलिए कभी भी RPM जो होता है 5 से लेकर के 6 के बीच में चलाए, बहुत ज़्यादा होता है, इधर लेकर के आप नहीं आए। सही से अगर अच्छे से गाड़ी चलाएंगे तो गियर बाई गियर समझ करके चेंज करके चलाते हैं तो ये जो होता है कि 6 से नीचे होता है, आगे की तरफ इस तरफ नहीं आता है। अब बात करते हैं दोस्तों कि मीटर जो होता है कि किस प्रकार से काम करता है RPM का। तो RPM का जो आप मीटर अभी देख रहे हैं और यहाँ जो देख रहे हैं कि गुने हज़ार RPM लिखा हुआ है, इसका मतलब दोस्तों ये होता है कि ये वन जो लिखा हुआ देख रहे हैं कि ये सुई जहाँ पर वन पर टिका हुआ है, तो वन गुने एक हज़ार टू गुने एक हज़ार, थ्री गुने एक हज़ार जो होता है कि ये पूरे राउंड में जो देख रहे हैं वो पूरे राउंड को जो हज़ार होता है उससे आप मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे एक हज़ार में अगर एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हज़ार, दो पर सुई चला गया है दो से मल्टीप्लाई करें दो हज़ार, थ्री पर तीन हज़ार, फोर पर चार हज़ार, फाइव पर पाँच हज़ार, ऐसे करके मल्टीप्लाई करके एट तक जाते हैं। तो रोटेशन पर मिनट जो होता है कि इंजन का स्पीड जो होता है, मोटर होता है दोस्तों, वो घूमती है। तो आप समझ रहे हैं कि अगर ये सुई जो है अभी हज़ार पर जो है कि एक पर अगर रहेगा तो हज़ार जो होता है कि RPM पर ये रुका रहता है। अगर उससे ऊपर मीटर उठने लगता है, जैसे कि दो पर चला जाता है तो ये दो हज़ार RPM पर चला जाता है। यानी एक मिनट में जितने बार इंजन घूमती है तो ये सुई जो होता है उतने RPM पर जा कर के रुका रहता है। अगर एक्सीलेटर आप देते रहते हैं तो स्पीड इसका बढ़ता रहता है RPM का, तो रोटेशन जो होता है इसका पर मिनट का, जैसे कि एक मिनट में जैसे कि दो पर है सुई तो 2000 जो होता है कि बार ये घूमता है, 60 सेकंड में 2000 बार घूमेगा। तो अगर 5000 पर या 7000 या 8000 पर चला जाता है तो वहीं पर एक मिनट में जो होता है दोस्तों कि ये 8000 बार घूमेगा। दो पर आ गया है तो 2000 बार घूमेगा, तो पाँच पर आ गया तो 5000 बार घूमेगा। तो ऐसे करके जो होता है कि RPM का काम होता है। RPM रोटेशन पर मिनट यानी एक मिनट में जितने नंबर पर सुई होता है उतने हजार बार इंजन जो होता है कि घूमती है। तो ये थी दोस्तों RPM के ऊपर वीडियो जो मैं आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। वीडियो को अगर आप अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करके और चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।